आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं suzuki Celerio के बारे में। जी हाँ भाई, suzuki कंपनी जो है अपनी celerio में काफ़ी नए अपडेट करने वाली है, क्योंकि यार भाई जो celerio है इसकी सेल फिगर इंडिया में ना के बराबर आती है। आपको अल्टो की सेल फिगर थोड़ी बहुत ठीक मिल जाएगी, स्विफ्ट, फ्रॉन्क्स वगैरह, बलेनो, अर्टिगा तो टॉप पे हैं, लेकिन यार भाई जो ये है ना celerio, इसे कोई लेना पसंद भी नहीं करता भाई, शायद पूछता भी नहीं होगा कोई। तो कंपनी इस गाड़ी में कुछ ऐसे चेंजेस करने वाली है जिससे कि आपको celerio आने वाले टाइम में डेफिनेटली पसंद आ जाएगी। तो बात करते हैं गाड़ी में आपको क्या क्या चीज़ें नई मिलने वाली हैं। तो इंजन जो है वो आपको वन लीटर का ही मिलेगा, जो कि आपको के टेन सी इंजन मिलेगा और ये आपको थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन के साथ मिल जाएगी। कंपनी जो है गाड़ी का जो इंजन है उसे रीट्यून कर देगी। ये गाड़ी आपको अब और भी ज़्यादा पावर आउटपुट जनरेट करके देगी। celerio में आपको अब मिल जाएगा लगभग 70 एच पी का मैक्स पावर और जो गाड़ी का टॉर्क है ना वो आपको 95 एन एम के आसपास तक का देखने को मिल जाएगा। और गाड़ी में जो भाई आपको 12 वॉल्व का इंजन मिलेगा। साथ ही भाई जो celerio की स्पीड है वो आपको 160 के आसपास तक की मिल जाएगी। और celerio में आपको जो माइलेज मिलेगा वो करीब 26-25 का रखा जाएगा। सीएनजी साथ ये गाड़ी लॉन्च होगी, पेट्रोल, सीएनजी, ऑटोमेटिक, मैनुअल वगैरह रहेगा, लेकिन सीएनजी में ऑटोमेटिक नहीं रहेगी। तो ये हो गया इंजन। अब बात करते हैं गाड़ी के लुक्स। तो यार इसके जो लुक्स हैं वो अच्छे हैं, लेकिन यार फिर भी जो है ना लोगों को पसंद नहीं आता है, क्योंकि जो गाड़ी का प्राइस है वो थोड़ा सा ज़्यादा है लुक के हिसाब से। भाई प्राइस जो है गाड़ी का वो है पाँच लाख छत्तीस हज़ार रुपये से लेके सात लाख चौदह हज़ार रुपये के बीच में एक्स शोरूम। और इसके जो कॉम्पिटिटर्स हैं जैसे कि रेनॉल्ट की Kwid, Datsun Redigo, Maruti S-Presso, Maruti Alto 800 और ह्यूंडई की सेंट्रो, तो ये सारे जो हैं इसके कॉम्पिटिटर्स हैं। अगर भाई आप लोग सेकेंड हैंड भी लेने जाओगे ना पाँच लाख रुपए के बीच में कोई गाड़ी, तो आपको इससे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मिल जाएगी। तो भाई यही वजह है कि लोग celerio को प्रेफर नहीं करते हैं लेना। खैर कंपनी जो है गाड़ी के लुक्स में भी अपडेट करने वाली है। कंपनी जो है भाई इस गाड़ी में आपको बिल्कुल ही नया एलईडी का हेडलैम्प देगी, जो कि भाई इस गाड़ी में आपको एलईडी के मिल जाएंगे डीआरएल्स। बाकी जो है इस गाड़ी में आपको नई ग्रिल मिल जाएगी और भाई आपको suzuki का थ्री डी में मैट में लोगो मिल जाएगा। और इसकी जो भाई टेल लाइट है वो आपको न्यू मिलेगी, जिसमें कि आपको नए शेप का टेल गेट भी मिल जाएगा। पीछे आपको rear defogger, rear washer wiper भी मिलेगा भाई। साथ ही आपको पीछे रियर व्यू कैमरा भी कंपनी प्रोवाइड करा देगी। और इसमें आपको नए कलर्स, नए ग्राफिक्स और नई मस्कुलर बॉडी कंपनी प्रोवाइड कराने वाली है।
बाकी जो है भाई ओ वगैरह वो आपको ठीक ठाक मिलने वाली है। अगर बात करें भाई गाड़ी के टायर्स की तो वो आपको एक सौ पैंसठ सत्तर आर चौदह के मिल जाएंगे। गाड़ी में आपको एलॉय व्हील, स्टील व्हील और आपको भाई स्पेयर व्हील भी देखने को मिल जाएगा। आगे आपको मिल जाएगी डिस्क भाई, पीछे आपको मिल जाएगा ड्रम। बाकी जो है ये गाड़ी आपको A B S, E B D वगैरह के साथ देखने को मिल जाएगी। और इसका भाई जो एम आई डी है, जो क्लस्टर है वो चेंज हो जाएगा। साथ ही भाई जो सीट वगैरह है उसकी जो कुशनिंग है वो आपको बेटर मिलेगी भाई। अंदर से ये आपको ऑल ब्लैक एडिशन के साथ भी मिल जाएगी। बाकी जो है भाई सेंसर वगैरह आपको काफ़ी ठीक ठाक मिल जाएंगे। और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको तो पता है कि कितनी ज़्यादा कमज़ोर मिलती है। और इसका जो प्राइस है ना वो लगभग बढ़ेगा तीस हज़ार रुपये के आसपास तक का। और भाई जो celerio का भाई वेरिएंट है फेसलिफ्ट, ये आपको अगस्त के आसपास तक का लॉन्च होती हुई मिल सकती है, तो आप लोग चाहो तो वेट कर लेना। बाकी भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।